नमस्कार बच्चों, आज हम सब कक्षा दसवीं कृतिका भाग दो से जॉर्ज पंचम की नाक पाठ का प्रश्न अभ्यास करेंगे। इसका पहला प्रश्न है, सरकारी तंत्र में जॉर्ज पंचम की नाक लगाने को लेकर जो चिंता या बदहवासी दिखाई देती है वह उनकी किस मानसिकता को दर्शाती है? इसका उत्तर होगा, सरकारी तंत्र में जॉर्ज पंचम की नाक लगाने को लेकर जो चिंता या बदहवासी दिखाई देती है वह उनकी गुलाम और औपनिवेशिक मानसिकता को प्रकट करती है। सरकारी लोग उस जॉर्ज पंचम के नाक को लेकर के चिंतित हैं जिसने न जाने कितने ही कहर ढाए, उनके अत्याचार को याद न करके उसके सम्मान में जुट जाती है। सरकारी तंत्र अपनी अयोग्यता, अदूरदर्शिता, मूर्खता और चाटुकारिता को दर्शाता है, अर्थात वे अभी भी अप्रत्यक्ष रूप से गुलामी की भावना से स्वयं को मुक्त नहीं कर पाए हैं। दूसरा प्रश्न होगा, रानी एलिजाबेथ के दर्जी की परेशानी का क्या कारण था? उसकी परेशानी को आप किस तरह तर्कसंगत ठहराएंगे? क्या उनकी परेशानी सही थी? जो दर्जी परेशान था वो सही था? तो इसका उत्तर होगा, रानी का दर्जी रानी के लिए नई पोशाकों को बनाने के लिए परेशान था। रानी एलिजाबेथ के दर्जी को भारत, पाकिस्तान और नेपाल के पहनावे ओढ़ावे या मौसम की कोई जानकारी नहीं थी। दर्जी यह सोचकर परेशान हो रहा था कि भारत, पाकिस्तान और नेपाल यात्रा के समय रानी किस अवसर पर क्या पहनेंगी। रानी की पोशाक उनके व्यक्तित्व से मेल खानी अवश्य थी। रंग चयन में खासी सावधानी बरतना आवश्यक था। रानी इस यात्रा पर अपने देश का प्रतिनिधित्व कर रही थी, अर्थात उनके कपड़ों का उनकी मर्यादा के अनुकूल होना जरूरी था। रानी की वेशभूषा तैयार करने में यदि उससे कोई चूक हो जाती या गलती हो जाती तो उसे रानी के क्रोध का सामना करना पड़ सकता था। तीसरा प्रश्न है, और देखते ही देखते नई दिल्ली का कायापलट होने लगा। नई दिल्ली के कायापलट के लिए क्या-क्या प्रयत्न किए गए होंगे? इसका उत्तर होगा, इंग्लैंड की महारानी एलिजाबेथ के आने का संकेत पाते ही नई दिल्ली का कायापलट होने लगा और इसके लिए हर स्तर पर अनेक प्रयत्न किए गए होंगे। क्या-क्या प्रयत्न किए गए होंगे? पहला, पूरे दिल्ली शहर में साफ सफाई के लिए विशेष योजनाएं तैयार की गई होंगी। दूसरा, इमारतों पर जमी धूल मिट्टी सफाई तथा रंग रोगन कर उन्हें सजाया संवारा गया होगा। तीसरा, रानी के आवागमन के रास्तों पर प्रकाश की व्यवस्था और सजावट की गई होगी। चौथा, सड़कों के नाम की पट्टी लगाकर रेलिंग और क्रॉसिंग को रंगीन किया गया होगा और टूटी सड़कों की मरम्मत की गई होगी।
पांचवा, स्थान स्थान पर फौजी टुकड़ियाँ तैनात की गई होंगी। छठा, जगह जगह स्वागत द्वार बनाया गया होगा। सातवां, मार्ग पर दोनों देश के ध्वज लहराए गए होंगे। आठवां, राजपथ के दोनों ओर फूल पौधे लगाए गए होंगे। इस तरह का प्रयास किया गया होगा रानी के स्वागत का। चौथे प्रश्न का पहला है, आज की पत्रकारिता में चर्चित हस्तियों के पहनावे और खान पान संबंधी आदतों के वर्णन का दौर चल पड़ा है। इस प्रकार की पत्रकारिता के बारे में आपके क्या विचार हैं? इसका उत्तर होगा, आज की पत्रकारिता में चर्चित हस्तियों के पहनावे और खान पान संबंधी आदतों आदि का वर्णन का दौर चल पड़ा है। वह अनावश्यक है। अनावश्यक यानी ज़रूरी नहीं है। अनावश्यक रूप से पत्रकारिता में इसका वर्णन किया जा रहा है। इस तरह की पत्रकारिता राष्ट्रहित के लिए अनुकूल नहीं है, उपयोगी नहीं है, क्योंकि यह सस्ती पत्रकारिता युवा पीढ़ी को भ्रमित कर रही है। युवा उसे पढ़ करके वो भ्रमित हो रहे हैं। पत्रकारिता लोकतंत्र का वह मुख्य स्तंभ है जो समाज के अधिकारों के प्रहरी के रूप में समाज तथा राष्ट्र दोनों के विकास में महत्वपूर्ण भूमिका अदा करती है। इसका सशक्त होना आवश्यक है। इसमें इस पत्रकारिता के माध्यम से इस तरह की बातों का प्रकाशन होना चाहिए जिससे युवा पीढ़ी प्रेरित हो, न कि भ्रमित हो। इसका दूसरा प्रश्न है, आज की पत्रकारिता में चर्चित हस्तियों के पहनावे और खान पान संबंधित आदतों आदि के वर्णन का दौर चल पड़ा है। इस तरह की पत्रकारिता आम जनता पर, विशेषकर युवा पीढ़ी पर क्या प्रभाव डालती है? इसका उत्तर होगा, इस प्रकार की पत्रकारिता पाठकों को दिग्भ्रमित करती है और विशेषकर युवा पीढ़ी पर नकारात्मक प्रभाव डालती है। इस तरह की पत्रकारिता नौजवान पीढ़ी को नकल करने की शिक्षा देती है, यानी लोग देख करके जो है चर्चित हस्तियों को देख करके युवा पीढ़ी उनका जो है रहन सहन अपनाती है। वो एक तरह से नकल करने की शिक्षा दे रही है। युवा पीढ़ी उसे फैशन के रूप में अपनाकर अपने सामाजिक व्यवहार और लक्ष्य को भूल व्यर्थ की सजावट में समय और धन खर्च करने लगती है। राष्ट्र को सही दिशा देने के लिए यह आवश्यक है कि पत्रकारिता का प्रत्येक विषय समस्त नागरिकों के हितों में, हित में हो, न कि लोगों को पथभ्रष्ट करने के लिए हो। सभी को आगे बढ़ावा देने के लिए अच्छी बातें हों उसमें, न कि लोगों को भ्रमित किया जाए।
पांचवा प्रश्न है, जॉर्ज पंचम की लाट की नाक को पुनः लगाने के लिए मूर्तिकार ने क्या क्या यत्न किए? इसका उत्तर होगा, मूर्तिकार के द्वारा किए गए यत्न निम्नलिखित हैं। क्या क्या किए मूर्तिकार ने? पहला, क, मूर्ति के पत्थर के प्रकार आदि का पता न चलने पर व्यक्तिगत रूप से नाक लगाने की जिम्मेदारी लेते हुए देश के पहाड़ों और पत्थरों की खानों का तूफानी दौरा किया। जहाँ जहाँ पहाड़ और पत्थर की खान थे वहाँ पर वो उसका दौरा किया मूर्तिकार। ख, उसने देश में लगे हर छोटे बड़े नेताओं की मूर्ति की नाक से पंचम की लाट की नाक का मिलान किया ताकि उस मूर्ति से नाक निकालकर पंचम की लाट पर नाक लगाई जा सके, परंतु दुर्भाग्य से सभी की नाक जॉर्ज पंचम की नाक से बड़ी निकली। शहीद हुए बहादुर बच्चों की नाकें भी नापी गई। ग, आखिर जब उसे नाक नहीं मिली तो हताश मूर्तिकार की सलाह पर चिंतित एवं आतंकित हुक्मरानों ने जिंदा इंसान की नाक लगवाने का परामर्श दिया और प्रयत्न भी किया। इस तरह का प्रयत्न मूर्तिकार ने किया। सातवां प्रश्न है, नाक मान सम्मान व प्रतिष्ठा का द्योतक है। यह बात पूरी व्यंग रचना में किस तरह उभर कर आई है? इसका उत्तर होगा, नाक इज्जत, प्रतिष्ठा, मान मर्यादा और सम्मान का प्रतीक है। शायद यही कारण है कि इससे संबंधित कई मुहावरे प्रचलित हैं। हम लोग, हम सब देखते हैं नाक से संबंधित बहुत मुहावरे हमें देखने को मिल जाती है, जैसे नाक कटना, नाक रखना, नाक का सवाल, नाक रगड़ना आदि। इस पाठ में नाक मान सम्मान और प्रतिष्ठा का द्योतक है। यह बात लेखक ने व्यंग के माध्यम से विभिन्न बातों द्वारा व्यक्त की है। रानी एलिजाबेथ अपने पति के साथ भारत दौरे पर आ रही थी। ऐसे मौके में जॉर्ज पंचम की नाक का न होना उनकी प्रतिष्ठा को धूमिल करने जैसा था। सरकारी तंत्र विदेशियों की नाक को ऊंचा करने के कार्य को अपने नाक का सवाल बना लेते हैं। यहाँ तक कि जॉर्ज पंचम की नाक का सम्मान व्यक्त करने के लिए वे भारत के महान नेताओं एवं साहसी बालकों के सम्मान को भी ताक पर रख देते हैं। इस पाठ में सरकारी तंत्र की गुलाम मानसिकता तथा बेईमानी की स्पष्ट झलक दिखाई देती है। आठवां प्रश्न है, जॉर्ज पंचम की लाट पर किसी भारतीय नेता, यहाँ तक कि भारतीय बच्चे की नाक फिट न होने की बात से लेखक किस ओर संकेत करना चाहते हैं? इसका उत्तर होगा, जॉर्ज पंचम इंग्लैंड का राजा था, जिसने भारतीय जनता और स्वतंत्रता संग्राम में भाग लेने वाले सेनानियों पर बहुत जुल्म ढाए थे। उसकी लाट की नाक गायब हो गई थी। बहुत ढूंढने पर भी किसी भारतीय महापुरुष या स्वतंत्रता सेनानी की नाक उस पर फिट न बैठ सकी। यहाँ लेखक ने भारतीय समाज के महान नेताओं व साहसी बालकों के प्रति अपना प्रेम एवं श्रद्धा गर्व से प्रकट की है।
देशभक्त भारतीयों ने देश की आज़ादी के लिए अपना सर्वस्व बलिदान कर दिया, चाहे वह बूढ़ा हो या जवान हो या फिर बच्चा ही क्यों ना हो। उनकी मान मर्यादा और इज्जत के समक्ष जॉर्ज पंचम या उसके समतुल्य किसी अन्य की कोई इज्जत नहीं है। इसलिए जॉर्ज पंचम की नाक से हमारे भारतीय देशभक्तों की नाक सहस्त्रों गुना ऊंची है। नौवां प्रश्न है, अखबारों ने जिंदा नाक लगाने की खबर को किस तरह प्रस्तुत किया? इसका उत्तर होगा, अखबारों में यह खबर छापी गई कि नाक का मसला हल हो गया है। राजपथ पर इंडिया गेट के पास जॉर्ज पंचम की लाट पर नाक लग गई है। इस खबर को कोई विशेष स्थान नहीं दिया गया। इस तरह बहुत ही संक्षेप में इस खबर को अखबार में प्रकाशित किया गया। दसवां प्रश्न है, नई दिल्ली में सब था, सिर्फ नाक न थी। इस कथन के माध्यम से लेखक क्या कहना चाहते हैं? इसका उत्तर होगा, इस कथन के माध्यम से लेखक अतिथि देवो भव की भावना के कारण ब्रिटिश सरकार का भारत में सम्मान को तो प्रदर्शित करते हैं, लेकिन उस बीमार भ्रष्ट सरकार पर व्यंग कसते हैं जो सिर्फ अपने स्वार्थ के लिए कार्य करती है। वह एलिजाबेथ एवं प्रिंस फिलिप के आने पर 40 करोड़ भारतीयों में से किसी एक की जिंदा नाक काटकर जॉर्ज पंचम की लाट में लगा देने की अपमानजनक बात सोचती है, सोचती और करती है। पूर्ण रूप से गलत है। ऐसा सोचना और उसे करना पूरी तरह से गलत है। यदि सच में दिल्ली के पास नाक होती तो इतना बखेड़ा खड़ा न करके सीधे जॉर्ज पंचम की लाट को ही हटवा दिया जाता, यानी मूर्ति को ही हटवा देते, लेकिन किसी भारतीय की नाक उस मूर्ति पर नहीं लगाते। ग्यारहवां प्रश्न है, जॉर्ज पंचम की नाक लगने वाली खबर के दिन अखबार क्यों चुप थे? इसका उत्तर होगा, अखबार उस दिन चुप थे क्योंकि ब्रिटिश सरकार को दिखाने के लिए किसी जिंदा इंसान की नाक जॉर्ज पंचम की लाट की नाक पर लगाना किसी को पसंद नहीं आया। यदि वे सच छाप देते तो पूरी दुनिया क्या कहती। दुनिया के लोग जब जानते कि आज़ादी के बाद भी दिल्ली में बैठे हुक्मरान आज भी अंग्रेज़ों के आगे अपनी दुम हिलाते हैं। प्रायः अखबारों पर सरकारी दबाव भी रहता है, इसलिए यह खबर जिस दिन आई उस दिन अखबार, सारे अखबार चुप थे, कोई विशेष प्रतिक्रिया नहीं हुई थी।